तो मेरा कहने का मतलब है, अभी ये जो आपके Rajdeep जी थे, बहुत पुराने जर्नलिस्ट थे, उनका जो बैकग्राउंड है, जो पास्ट हिस्ट्री है, बहुत फैंटास्टिक है। किस तरह से उन्हें Modi को मौत के सौदागर डिक्लेयर करवाया था, किस तरह से उन्होंने गोधरा कांड को भुला दिया था, किस तरह से उन्होंने एक हिंदुओं की इमेज को तारम तार किया था, किस तरह से एक पर्टिकुलर कम्युनिटी ने हम लोगों को मारा था, सैकड़ों लोगों को कत्ल कर दिया था, मौत के घाव उतार दिया था, उनको ब्लेम ना करके उनका विक्टिम कार्ड उसने खेला और हिंदुओं को उसने बदनाम किया। इसकी अगर आप अपनी संपत्ति देखिए तो आप हैरान हो जाओगे। He acted like a spokesman of the Congress and used to get so many work done due to his intimate relationship with the Congress, and that was the journalism he always did. अब सरकार में उसकी पैठ है नहीं, उसे कोई पूछ नहीं रहा। अब वो ऐसी ऐसी बातें करके, ऐसे ऐसे बाइट करके, ऐसे ऐसे ट्वीट कर करके लोगों को देश के प्रति भड़का रहा है। रिसेंटली 26 जनवरी वाले दिन सबको मालूम, वो ट्रैक्टर वहां से बड़ी तेज गति से आया था, दारू उसने पी रखी थी ड्राइवर ने, बैरिकेड तोड़ना चाहता था, उसका कंट्रोल उस ट्रैक्टर से हिल गया, वो ट्रैक्टर ने दो तीन पलटी खाई और वो ड्राइवर उसका वहां मर गया। तो इसने एक वो ट्वीट किया कि साहब ये जो ड्राइवर था, इसका नाम शायद नवनीत था, उत्तराखंड का था, वो पुलिस की गोली लगने से मरा है। और जैसे ये ट्वीट वायरल हुआ, किसानों में Delhi पुलिस के प्रति नफरत पैदा हुई, विद्रोह किया उन्होंने और 500 से अधिक जो है Delhi पुलिस के जवानों का उन्होंने इंजर्ड कर, और many of them they were grievously injured. और जनाब जब उनके ऊपर, उनके चहेतों पे जिन्होंने उसको फॉलो किया, उन पर एफआईआर लिखी गई, तो साहब कहते हैं नो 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 नो, ये तो मुझसे आप दुश्मनी निकाल रहे हैं। अरे भैया, who has given the right to you for instigating the public and those kisans against the government, against the police, and to create a law and order situation? And जो हमारा झंडा है, जिसको सभी सलाम करते हैं, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, सबकी आत्मा है वो। अगर देश है तो हम हैं, अगर देश नहीं तो हम नहीं। अब जनाब ये Rajdeep जी अपने चहेतों के साथ supreme court पहुंच गए जी। सर हमारा राइट टू प्रेस जो है, राइट टू फ्रीडम बड़ा इन्फ्रिंज हो गया है। अब मुझे तो ये लग रहा है कि सब जो फंडामेंटल राइट्स हमारे संविधान में दिए गए हैं, जिसको हम अपनी गीता मानते हैं, was that required at a time when this constitution was framed? अगर इसकी जरूरत है तो ड्यूटीज ऑफ द सिटीजन क्यों नहीं डिफाइन किया जाए इसके अंदर? हर आदमी को प्रोटेस्ट करने की जरूरत फंडामेंटल राइट है, चाहे उसमें कितना ही रियॉट हो जाए, कितना ही हिंसा हो जाए। क्या ऑर्डिनरी आदमी का जो सिटीजन ऑफ the Delhi है, एल्सवेयर, उनका कोई फंडामेंटल राइट नहीं है? क्या उनकी देश के प्रति, नेशनल फ्लैग के प्रति कोई सम्मान नहीं, कोई उसका वो नहीं है? जो भी आए अपना उठा के गिरा दे, अपना झंडा वहां लगा दें। आज सरदारों ने लगाया है निशान साहब का, कल को इस्लामिक फ्लैग लगेगा, परसों क्रिश्चियंस वाले लगाएंगे। क्या खेल बना रखा है इन लोगों ने। अगर मैं होता, मैं तो I would have taken very strict step against such divisive forces. मैं इनको कहता हूं ये सारी क्या डिवाइसिव फोर्सेस हैं, जिनको इस देश की प्रगति नहीं देखी जा रही है इनसे। ये चाहते हैं हमारा देश बहुत कमजोर पड़ जाए। जैसे हम Congress के समय छोटे से पाकिस्तान की एक धमकी से डर जाते थे, फारूक अब्दुल्ला की एक धमकी से डर जाते थे, और चाइना के आगे हम गिड़गिड़ाते थे, उनसे जाके संधि कर लेते थे कि साहब हम सारा इंपोर्ट आप ही से करेंगे और जितना गंद आपने भेजना भेज दीजिए, हमारी कमीशन पक्की होनी चाहिए। तो क्या वही चीज़ें ये चाहते हैं आगे कंटिन्यू करें, हमारा देश कमज़ोर कमज़ोर होता जाए? बहुत हो चुका है। Rajdeep जी सुधर जाओ, आपकी इमेज कोई अच्छी नहीं है। जो average citizen of the country है, he knows about you that you were never a constructive journalist. आपने हमेशा एक रिलीजियस डिस्टॉर्शन पैदा की है। You have incited people against different communities and against the nation also. This what you have done recently. जब आप लोग कहते हो कि हमें supreme court पे विश्वास नहीं, अब supreme court किस लिए जा रहे हैं आप लोग? Man is known by the past and the company he keeps around him. Similarly, the country is known by its past and the leaders leading the country as on date. हमारा देश सोने की चिड़िया था और दुनिया का दो तिहाई हिस्सा ट्रेड का हमारे देश से होता था। हमारे देश के दक्षिण भारत में एक हम्पी नाम की स्टेट थी और एक विजयनगरम थी, जो कि वर्ल्ड की रिचेस्ट स्टेट मानी जाती थी और सारा का सारा व्यापार वहां से चलता था। If I say our country was controlling two-thirds of the economy of the world, तो there was nothing exaggerated. और आज देख लीजिएगा हमारा बजट डेफिशिएंट होता है और जो रिजर्व है हमारे फॉरेन वो हमेशा बहुत ही मार्जिन पे रहते हैं। 1990 में तो ये हालत हो गई थी कि साहब हमें अपना सोना जो है गिरवी रखना पड़ा था। ये क्यों हो रहा है सर? ये जो मुगल शासक हमारे देश में आए हैं, उन्होंने इस देश की जो वेल्थ है, जो कल्चर है, उसको देख के इतने ज़्यादा वो उल्लासित हो गए, जैसे जब कोई इंसान स्वर्ग में चला जाता है, नरक छोड़ के, वहाँ हर चीज़ उसको प्यारी लगती है, वो चाहता कि मैं ऐसा यहीं पे रहूँ या यहाँ की चीज़ों को उठा के अपने नरक में ले जाऊँ। उसी तरह मुगलों ने हमारे देश को बेइंतहा लूटा, हमारी संस्कृति को बेइंतहा नष्ट किया, हमारी बहन बेटियों के साथ बेइंतहा अत्याचार करें ताकि किसी तरह से हमारा जो देश है वो लुट जाए और वो उनका जो देश था जहाँ से वो आए थे वो प्रॉस्पर करे। ये प्रैक्टिस जो थी ये मुगल के दौरान शुरू हुई। इसको कंटिन्यू किया ब्रिटिशर्स ने, जिनका मकसद ये था कि यहाँ से जितना रॉ मटेरियल है, जितना टैलेंट है, जितने रिसोर्सेज है, उन सबको ले करके इंग्लैंड चले जाएं, अपने देश को एक नंबर का करें वर्ल्ड में और हमें बिल्कुल जीरो बना दें। चलिए साहब वहीं रुक जाता, मान लिया। जब अंग्रेज अपनी पावर को ट्रांसफर करके गए इस नेहरू एंड फैमिली को, ये तो सबसे दस कदम आगे निकले। इन्होंने देश को इतना चूना लगाया, इतना चूना लगाया है कि पूछिए मत। आज़ादी के टाइम हमारे शेयर की जो एक रुपए की कीमत एक डॉलर के बराबर होती थी, आज पचहत्तर रुपए डॉलर चल रहा है। इन सत्तर पचहत्तर सालों में उन्होंने देश को इतना नीचे गिरा दिया। क्यों? उस समय जब देश हमारा अंग्रेजों को यहाँ से भगाया था, तीन फोर्सेस काम कर रही थी हमारे देश में। एक इस्लामिक थी जिसको इंडियन मुस्लिम लीग कहा जाता था, एक कम्युनिस्ट पार्टी थी और एक Congress थी। इनकी आपस में सेटलमेंट हुई कि सब ठीक है, Congress राज करेगी, हम दोनों उसके लेफ्ट एंड राइट हैंड होंगे, वो हमें डिस्टर्ब नहीं करेगी, हम जो चाहे इस देश में करें, आप हमें तंग नहीं करोगे। इस्लामिक जो कट्टर फोर्सेस थी उन्होंने देश को गज़वा हिंद में कन्वर्ट करने की पूरी कोशिश करी, और जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उन्होंने देश की जो संस्कृति थी उसको तोड़ मोड़ के इस तरह से नष्ट किया, और जितना एजुकेशन के अंदर अपना कम्युनिज्म ला करके डाला, और जो Congress थी वो एक इतनी भ्रष्टाचार था, इतना भ्रष्टाचार था कि इन तीनों ने मिलकर हमारे देश के एक बिल्कुल धरातल पर लेकर आ गए। आज मैं उस भगवान का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने एक Modi जैसा नेता हमें दिया जिसने इस देश की सनातन परंपरा को उजागर करने की और देश में जो ये टुकड़े टुकड़े गैंग थे, जो डिवाइसिव फोर्सेस थी, उनका सफाया करने का काम शुरू किया। जब इन्होंने स्वच्छ India का प्रोग्राम शुरू किया था, तभी मैं सोच रहा था कि बाहरी सफाई से कोई फर्क नहीं पड़ता, इंसान की अंदरूनी सफाई भी होनी चाहिए। और वो बात Modi जी ने करके दिखा रहे हैं। वो कहते हम जो हैं न केवल साफ जगह में रहें बल्कि हमारे विचार भी स्वच्छ होने चाहिए, हमारे कर्म भी स्वच्छ होने चाहिए। तो उस सोच को लेकर जब हम चलते हैं और देश के प्रति समर्पित होते हैं तो we are called nationalist forces और गोदी मीडिया या गोदी भक्त। जो डिवाइसिव फोर्सेस थी, जिन्होंने अपनी सिर्फ पेटें भरी हैं, जेबें भरी हैं, और जिन्होंने इस देश को अपना या तो क्रिश्चियनिज्म में या इस्लामिक फोर्सेस, इस्लामिक में कन्वर्ट करने की कोशिश करी, वो आज हताश हुए बैठे हैं। Congress की पूरी हुकूमत खत्म हो गई, ना के बराबर रह गई। इसी तरह से जो कम्युनिस्ट पार्टी है, इस्लामिक फोर्सेस हैं, वो भी अपने लास्ट स्टेज पर चरमरा रही है। हमारे देश की डेमोक्रेसी वर्ल्ड रिनाउंड है, 75 साल होने को है। पाकिस्तान में भी कुछ हद तक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ इस्लाम था, कितनी बार वहां पर देख लीजिए पक्ता तख्ता पलट हुई है। अपने पड़ोस में देख लीजिए म्यांमार के अंदर, वहां भी डेमोक्रेसी 2010 से चली आ रही थी, वहां भी तख्ता पलट हो गया। आप ट्रंप को देख लीजिएगा, वहां कितनी बंगलिंग हुई, उसके खिलाफ महाभियोग चलना शुरू हुआ और बिडान साहब आ गए सर, बाइडन जी। और आप चाइना को देखिए जो हमेशा सकंजे डाल करके खड़ा तैयार रहता है, एक तरफ पाकिस्तान पे कब्जा करना चाहता है, एक बार म्यांमार पे कब्जा करना चाहता है, अरुणाचल पे कब्जा चाहता है। ऐसे हालात में अगर कोई इन लेफ्टिस्ट फोर्सेस के साथ मिलकर के और ये नक्सलाइट के साथ मिलकर के, टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ मिलकर के कांग्रेसी हमारे देश को तोड़ना चाहें, सेंट्रल गवर्नमेंट को कमज़ोर करना चाहें, ताकि चाइना, पाकिस्तान हम पर कब्जा करे या अमेरिका हम पर कब्जा करे, तो इससे बड़ा देशद्रोह क्या हो सकता है। जय हिंद।